नमस्कार प्रभुवर, पुनः स्वागत आपका इस प्रभु अवतरण अभियान में, जिसका उद्देश्य प्रभु के एक संदेश को जन जन में प्रसारित करना है। वह संदेश बड़ा सरल परंतु मानव कल्याण हेतु अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। मित्रों, इस अभियान के माध्यम से मैं तमाम प्रभु प्रेमियों तक प्रभु का एक लाइन का संदेश पहुंचाना चाहता हूं, और वह संदेश यह है कि उन्होंने आपको इस धरती पर हमेशा खुश और आनंद से रहने के लिए भेजा है। यह उनका वादा है। इस संदेश को आप ग्रहण कीजिए कि प्रभु का वादा है आपको हमेशा सर्वदा खुश और आनंदित रखना। परंतु एक और संदेश है, वह यह है कि आपने भी उन्हें हर क्षण हर पल याद रखने का वादा किया है। यह संदेश मातृ आपके वादे का स्मरण है, उसे आपको याद दिला देना है कि मित्रवर, प्रभुवर, आपने उस परमात्मा को इस भूलोक में आते वक्त उस समय एक वादा किया है कि आप उन्हें एक क्षण एक पल के लिए भी नहीं भूलेंगे। हम भी अपना वादा निभाने की कोशिश करें और निश्चित है कि प्रभु के अपने वादे पर हम मनुष्य शक नहीं कर सकते हैं, संदेह की कोई जगह नहीं है। बस हमें अपना कर्म करना है और उन्हें पुकारना है, उन्हें याद करना है। हम कब पुकारें, हम कब याद करें और कितना याद करें, यह प्रश्न हमारे जेहन में उठ सकता है। तो मित्रों, हमने पिछले वीडियो में बताया है कि वास्तव में जन्म से लेकर के मृत्यु तक यह जो जीवन के तीन पन्ने हैं, एक जन्म जो प्रभु ने लिख दिया है, एक मृत्यु उसे भी प्रभु ने लिख दिया है, एक बीच का पन्ना है जिसे हम जीवन कहते हैं। वह पन्ना सदा है और उस पन्ने में हमको लिख देना है, हे प्रभु तू आ। तैतीस करोड़ बार अपने जीवन में प्रभु का स्मरण कर लेना है, किसी भी नाम से, किसी भी रूप से। मित्रों, व्यवहारिक तौर पर हम देखें कि अगर हम अपने सभी भौतिक काम को करते हुए प्रभु का भी स्मरण करना चाहें, तब तैतीस करोड़ बार संभव नहीं है। इस बात को ऋषियों ने भी समझ लिया था। हमारे प्राचीन ऋषियों को इस बात का आभास हो गया था कि एक मनुष्य अपने दैहिक जीवन में रहते हुए, भौतिक जीवन को जीते हुए, अपने पुरुषार्थ को करते हुए, अपने उत्तरदायित्वों का निर्वहन करते हुए यह संभव नहीं है कि वह तैतीस करोड़ बार प्रभु का स्मरण कर सके। इसके बाद उन्होंने एक सरल साधन दिया, जिसका नाम है सामूहिकता, सामूहिक प्रार्थना, जिसे हम कीर्तन भी कहते हैं। अन्य अन्य नामों से जानते हैं, जिसमें लोग, मनुष्य इकट्ठे होकर के प्रभु का स्मरण करते हैं। मंदिर भी उसी कड़ी का निशानी है कि जब हम वहाँ जाते हैं तो हम मनुष्य एकत्रित होते हैं। और इस सामूहिकता का जो मूल लाभ है, वह है सभी के द्वारा किया गया प्रार्थना का फल सभी को प्राप्त होना। यानी कि यदि दस मनुष्य एक ही समय में एक ही ध्येय और उद्देश्य के साथ यदि प्रभु का स्मरण करता है और वह केवल दस बार ही प्रभु का नाम लेता है और प्रभु का स्मरण करता है तो सभी दस व्यक्तियों को जो दस दस बार प्रभु का नाम और स्मरण किए, उनको सौ बार दस गुना दस दस दहाई सौ, यानी कि दसों को सौ सौ बार प्रभु स्मरण का फल मिलेगा। तो मित्रों, आप समझ रहे होंगे कि इस अभियान का मूल उद्देश्य क्या है। हम जानते हैं आप भी उनका स्मरण कर रहे हैं, हर व्यक्ति उनका नाम ले रहा है, लेकिन आप साथ होकर के, हमारे साथ, लोगों के साथ इकट्ठे होकर के, शारीरिक तौर पे नहीं, आप जो जहाँ हैं वहीं, आप जिस परिस्थिति में हैं उसी परिस्थिति में केवल एक समय और काल में प्रभु का स्मरण करें। अगर हम लोग तीन बार भी प्रभु का स्मरण करते हैं और संजोग से उस समय एक हज़ार व्यक्ति उसी समय और काल में प्रभु को याद कर रहा है तो मित्रों, आज का हमारा जो प्रभु स्मरण की गिनती होगी वह तीन हज़ार की हो जाएगी। यानी कि अपने तैतीस करोड़ लक्ष्य की ओर हम तीन हज़ार कदम आज बढ़ा चुके होंगे।
निश्चित तौर पर इस सूत्र के ज़रिए, इस सामूहिकता के ज़रिए हम अपने उस परम लक्ष्य 33 करोड़, चाहे वो देवी देवताओं के लिए हो या परमात्मा के लिए हो, आप एक में 33 करोड़ मानते हैं या 33 करोड़ को एक में ही मानते हैं, जिस भी देश से आप प्रभु का स्मरण करें, आप उस लक्ष्य की ओर तेज़ी से बढ़ेंगे। तो मित्रों, याद रखें प्रभु के इस संदेश को, वो आपको इस धरती पर सर्वदा हमेशा हर क्षण खुश और आनंदित रहने का वादा के साथ भेजे हैं और वो अपने उस वादे पर हमेशा तत्पर हैं। दिक्कत उनके आने में नहीं है, देरी हमें बुलाने में हो रही है। यह देरी मेरे तरफ़ से हो रही है कि हम उनको पुकारने में देरी कर रहे हैं, हम अपना वादा भूल रहे हैं। हमने भी उनको वादा किया है कि हम तुम्हें एक पल के लिए भी नहीं भूलूँगा। इसलिए मित्रों, पुनः आग्रह, आप इस अभियान से जुड़े। किसी भी समय दो मिनट के लिए इस सामूहिक प्रार्थना को करें। आप कुछ ही दिनों में निश्चित तौर पर एक सकारात्मक बदलाव अपने जीवन में पाएँगे। आनंद के कुछ ऐसे क्षण आपके जीवन में आएँगे कि आपका विश्वास, आपकी श्रद्धा इस अभियान पर और बढ़ेगी। मैंने कहा ही है मित्रों कि इस अभियान से जुड़ना बड़ा सरल है। आपको केवल प्रतीक तौर पर, सामूहिकता का एक प्रतीक तौर पर अभियान का एक प्रभु पंजी है। उस प्रभु पंजी में अपना नाम दर्ज कर लेना है अथवा किसी परिचित प्रभु प्रेमी के माध्यम से, उनके सहयोग से अपना नाम को उस प्रभु पंजी में दर्ज भर करा लेना है। आप जैसे ही आपका नाम इस प्रभु पंजी में जुड़ जाता है, आप इस सामूहिकता का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन जाते हैं। आपको इस सामूहिक प्रार्थना का लाभ मिलना शुरू हो जाता है। नमस्कार, आज इतना ही। हम फिर मिलेंगे कुछ नए बातों के साथ, कुछ नए चर्चा के साथ। नमस्कार।